जय भारत, मैं दीपक, Krishi Bazar Bhav यूट्यूब चैनल पर आपका अभिनंदन है। दोस्तों, आज का नीमच मंडी का लहसुन का बाजार और सभी जिनसों का कृषि बाजार देख लेते हैं। लहसुन में तूफानी तेजी आज देखने को मिली है, बाजार तेज देखने को मिला है। इसके अलावा अन्य बात करें जिनसों की कैसी तेजी मद्दी रही है, तो धनिये में बात करें आज काफ़ी बम्पर आवक थी और बाजार में काफ़ी गिरावट देखने को मिली है धनिये के अंतर्गत नए धनिये में। तो नए धनिये में काफ़ी मद्दी देखने को मिला है आज और लहसुन में तेज़ी रहा है, डॉलर चना मद्दी की गिरफ्त में आ चुका है। इसके अलावा कलौंजी में बाजार समान है। इस सब गोल में अच्छी तेज़ी देखने को मिली, दो सौ रुपये की मेथी, नया मेथा आया था वो तिरपन सौ बिका, ऊपर में अट्ठावन सौ रुपये तक बिका। नई मेथी भी आने लग चुकी है। इसके अलावा पोस्ते में तेज़ी देखने को मिली, कल भी तेज़ी थी, आज भी तेज़ी है। अन्य जिनसों की, सभी जिनसों की वास्तविक मेहनत द्वारा अपनी मेहनत से फील्ड में जाकर हर चीज़ों का भाव लेकर एक्चुअल रिपोर्ट आपको रोज की देते हैं, न कि फेकोलॉजी। तो देखते हैं आज का पूरा रिपोर्ट विश्वसनीयता के साथ में। आज की नीमच मंडी के लहसुन के बाजार देख लेते हैं। तो सुबह से ही बाजार तेजी के साथ ही रहा था, अच्छी लेवाली थी। सात हज़ार पाँच सौ नौ रुपये तक ऊपर में ऊटी बिका था, एक आध लॉट कुछ ऊपर भी बिक सकता है, वो हमारे पास फिगर नहीं आया है। मोटे माल जो है वो छः हज़ार पाँच सौ रुपये से लगाकर सात हज़ार तीन सौ रुपये तक बिके हैं। एवरेज मोटे माल ऊटी के अट्ठावन सौ रुपये से लगाकर चौंसठ सौ रुपये के बीच में बिक रहे हैं। और जो लड्डू माल टाइप मिक्स माल है, फूलगोला लड्डू वाला, पाँच हज़ार से अट्ठावन सौ रुपये, और मीडियम और लड्डू मिक्स वाला माल चार हज़ार से पैंतालीस सौ रुपये, मीडियम और बारीक मिक्स वाला माल बत्तीस सौ से अड़तीस सौ, इससे नीचे कुछ बारीक हो तो अट्ठाईस सौ से तीन हज़ार के बीच है। नौ हज़ार बोरी आवक, बाजार तीन सौ रुपये तेज रहा। दोस्तों देशी लहसुन में भी बाजार तेज है, ऊटी में भी तेज है, तो ऊपर में इतना टॉप माल नहीं थे आज। मोटे माल जो है वो पाँच हज़ार से तिरपन सौ रुपये के बाजार मान के चलिए, और कुछ एक्स्ट्रा माल होंगे तो पचपन सौ रुपये तक के बाजार मान के चलिए। फुल गोला टाइप माल पैंतालीस सौ से अड़तालीस सौ और लड्डू मोला फुल गोला मिक्स लगभग लड्डू माल अड़तीस सौ से चौवालीस सौ। नौ हज़ार प्लस बोरी की आवक रही, बाजार लगभग तीन सौ रुपये तेज रहा, लेवाली अच्छी रही, जोरदार रही। एकदम टॉप क्वालिटी के बम माल नहीं थे जो पचपन सौ रुपये बिक सकते थे, वैसी क्वालिटी का माल आज एक भी ढेर देखने को नहीं मिल रहा था, मगर लेवाली कुछ भी अच्छी देखने को मिली और बढ़िया देखने को मिली लहसुन में। बाकी तो सभी बाजारों में मद्दी की गिरफ्त देखने को मिल रही है। तो दोस्तों ऊपर लड्डू माल जो चौंतीस सौ से अड़तीस सौ रुपये बिक रहा है, पक्की मीडियम एकदम ठोस जो लड्डू मिक्स में तीन हज़ार से तैंतीस सौ, जिसे अपन पूना लड्डू टाइप मिक्स के लड्डू मीडियम कहते हैं, और मीडियम माल पच्चीस सौ से तीन हज़ार, लगभग मीडियम अट्ठाईस सौ से उनतीस सौ रुपये के बीच में बिक रहा है, अट्ठाईस सौ से उनतीस सौ तीन हज़ार के बीच में। और बारीक माल नीचे में एक डेढ़ चौदह सौ बिका, एक पंद्रह सौ और पच्चीस सौ, पंद्रह सौ से पच्चीस सौ, ये इसकी लॉट की आवक लगभग कम है, पंद्रह सौ से दो हज़ार के बीच, लगभग ढाई हज़ार से ऊपर ही मंडी बिकती है। आवक लगभग नौ हज़ार बोरी की, बाजार लगभग तीन सौ रुपये तेज़ रहा, लेवाली अच्छी जोरदार और एक नंबर देखने को मिली। लहसुन में तेज़ी के अलावा आपको हर जगह तेज़ी ढूंढनी पड़ेगी, देखते से नहीं मिलेगी। कलौंजी बारह हज़ार चार सौ इक्यासी रुपये बिका, one two four eight one, और एक डेढ़ बारह हज़ार तीन सौ से बारह चार सौ पचास तक के बढ़िया मालों के बाजार है पक्के। एवरेज बेस्ट मालों के ग्यारह हज़ार आठ सौ से बारह हज़ार दो सौ तक के बाजार हैं पक्के। एवरेज माल दस आठ सौ से ग्यारह पाँच सौ। नीचे में जैसा माल वैसा दाम वाला सिद्धांत काम करता है, जैसी क्वालिटी वैसा दाम। आवक लगभग सौ बोरी की रही, बाजार लगभग समान रहा, क्योंकि नीचे की रेंज हल्की आती है तो उसका रेंज लिखना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए जैसा माल वैसा दाम का सिद्धांत रहेगा।
इसबगोल ऊपर में दस तीन सौ एक पैकेट माल एक ढेर बिका, बढ़िया एक्स्ट्रा पैकेट माल दस हज़ार से दस दो सौ बिके, कुछ से कुछ हल्के पैकेट नौ नौ सौ तक बिके, जाकि एक्स्ट्रा पैकेट की आवक आज अच्छी थी जो दस हज़ार के आसपास बिका। सेमी पैकेट माल नौ हज़ार सात सौ से नौ हज़ार नौ सौ रुपये तक बिका। Average foreign quality foreign quality नौ पाँच सौ से नौ सात सौ के बीच, चालू माल नौ हज़ार से नौ चार सौ, नीचे में जैसा माल वैसा दाम वाला सिद्धांत है। और पाँच सौ बोरी की आवक है, बाजार लगभग दो सौ तेज है, लेवाली अच्छी है, सौ दो सौ पक्का तेज है। बढ़िया पैकेट मालों की आवकें आज अच्छी थी एक्स्ट्रा पैकेट वालों की। ग्रीन माल चौपन सौ पिचहत्तर रुपये हमारे हाथ में आया, ऊपर में कुछ और बिक सकता है, बड़ा नीलाम था। सूखा कलर ग्रीन वाला माल पाँच हज़ार से चौपन सौ रुपये के बाजार है। सूखा टॉप क्वालिटी वाला माल अड़तालीस सौ से पाँच हज़ार के बाजार है और पंद्रह से पच्चीस बीस परसेंट गीला माल चार हज़ार से चौवालीस सौ है, चाहे वो ग्रीन हो बादामी हो। और बीस से तीस परसेंट ग्रीन वाला माल अड़तीस सौ से चार हज़ार और बीस से तीस परसेंट वाला बादामी माल लगभग बत्तीस सौ से सैंतीस सौ। आवक लगभग चार हज़ार बोरी की रही, बाजार लगभग तीन सौ रुपये नरम रहा। मंडी लगभग तैंतीस चौंतीस रुपये से लगाकर तैंतालीस चौवालीस रुपये तक ही बिकी है, उससे ऊपर के लोट बहुत कम बिके हैं। तैंतीस सौ चौंतीस सौ से लगभग तैंतालीस सौ चौवालीस सौ की मंडी है दोस्तों, इससे ऊपर बहुत कम लोट बिके हैं। धनिया में भारी मद्दी देखने को मिली, लेवाली बड़ी सुस्त कमजोर। कल तो बहुत जोरदार तेजी थी शनिवार को, आज फिर मद्दी की गिरफ्त में बाजार आ चुका। तो एक दिन बाजार में तेजी, एक दिन भारी मद्दी, और आज तो लगभग आपको तेजी ढूंढनी पड़ेगी तभी नजर आएगी। मेथा, नया मेथा अट्ठावन सौ बिका ऊपर में, एवरेज माल दो हज़ार उन्नीस वाला सैंतीस सौ से अड़तीस सौ, पीला क्वालिटी उनचालीस सौ से चार हज़ार, मोटा माल इकतालीस सौ से बयालीस सौ, स्पेशल माल तैंतालीस सौ से अड़तालीस सौ, पुराने बढ़िया माल सैंतीस सौ से अड़तीस सौ पचास रुपये, कुछ मोटे टाइप के माल है वो उनचालीस साढ़े उनचालीस चालीस तक है, हल्के माल तैंतीस सौ से पैंतीस सौ। नई मेथी दो हज़ार बीस की चार हज़ार से तिरपन सौ तक बिकी, आठ सौ और आवक कुल आठ सौ बोरी। नए मालों में बाजार सौ रुपये तेज, पुराने में पचास नरम, नए मेथे में बाजार सौ रुपये तेज रहा। दोस्तों गेहूं की बात करें दो हज़ार अस्सी रुपये ऊपर में आया है। <clears throat> बढ़िया लोकवान गेहूं उन्नीस सौ से दो हज़ार रुपये, वो कुछ लोट दो हज़ार पचास तक है और एवरेज माल अठारह सौ बीस से अठारह सौ पचास, चालू किस्म का माल अठारह सौ से अठारह सौ बीस, बेस्ट मिल सत्रह पचास से सत्रह अस्सी, गीला माल पंद्रह सौ से सोलह सौ, पुराना माल सत्रह सौ से अठारह सौ, पुराना मिल और नया मिल एक ही भाव बिका। नौ हज़ार बोरी आवक, पुराने मिल को पुराने मालों में बाजार सौ रुपये नरम, नए मालों में बाजार पच्चीस रुपये नरम। तो पुराने गेहूँ में भारी मद्दा रहा आज, पुराना गेहूँ मात्र सौ रुपये मद्दा देखने को मिला। और बात करते हैं दोस्तों मसूर की बयालीस सौ नौ रुपये ऊपर में बिकी, चार हज़ार दो सौ नौ, बढ़िया माल जो है इकतालीस सौ पचास से बयालीस सौ के बीच में बिके हैं और एवरेज माल चार हज़ार से इकतालीस सौ के बीच में बिके हैं। नीचे में चालू माल सैंतीस सौ से उनचालीस पचास, जैसा माल वैसा दाम, आवक लगभग दो सौ बोरी की रही और बाजार में लगभग पचास रुपये की कल के मुकाबले तेजी कह सकते हैं अपन। बढ़िया माल में जो अच्छे बिके हैं साढ़े इकतालीस से बयालीस के बीच में, जो कल नहीं बिक रहे थे। डॉलर चना मद्दी की गिरफ्त में, लेवाली बिल्कुल सुस्त है। नया डॉलर चना एक ढेर बयालीस सौ और एक ढेर अड़तालीस सौ बिका, दो ढेर थे, बीस बोरी की आवक थी। डॉलर चना ऊपर में पाँच हज़ार ग्यारह रुपये बिका, बढ़िया टॉप पुराना डॉलर चना छियालीस सौ से अड़तालीस सौ पचास, एवरेज माल चार हज़ार से चौवालीस सौ रुपये। चालू डंकी शंकी पैंतीस सौ से अड़तीस सौ, सौ बोरी आवक, बाजार तीन सौ नरम। पुराने मालों में लेवाली सुस्त, पुराने मालों में कोई लेवाल एक तरह से बिल्कुल ही कमजोरी हो चुकी है और तो डर और दहशत का माहौल डॉलर चने के अंतर्गत। सोयाबीन में भारी मद्दी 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 मद्दी, ऊपर में छत्तीस सौ इक्यासी बिकी, बढ़िया एक डेढ़ शायद छत्तीस नब्बे आ सकता है दोस्तों, ऐसा सुनने में आया है। बढ़िया माल छत्तीस सौ पच्चीस से छत्तीस सौ इक्यासी जिसका हमने लाइव वीडियो दिया है। एवरेज माल चौंतीस पचास से पैंतीस सौ इक्यानवे, चालू माल बत्तीस पचास से तैंतीस पचास, हल्का माल सत्ताईस सौ से तीन हज़ार, बाजार दो सौ रुपये नरम, आवक ढाई हज़ार बोरी रही। और इसका पूरा विवरण हमने मद्दी का क्यों है सोयाबीन एक वीडियो दिया है, वो अवश्य देखें आप सोयाबीन का आज का। मक्का ऊपर में पंद्रह सौ बयालीस रुपये बिकी, बढ़िया मक्का जो है चौदह सौ पचास से पंद्रह सौ के बाजार रह गए हैं। एवरेज मक्का तेरह सौ से तेरह सौ पचास से चौदह सौ के रह गए। चालू माल साढ़े बारह सौ से तेरह सौ के रह गए। आवक चार सौ बोरी, बाजार पचास नरम, जिसकी सूचना हमने आपको व्हाट्सअप पे चार पाँच दिन पहले दी थी कि मक्का में मद्दी होने की पूरी संभावना है, अब आयात वाली खेप आने वाली है, मक्का को बेचना लाभप्रद रहेगा। तो व्हाट्सअप पर हमने आपको सूचना दी थी, यदि आप जुड़े होंगे तो आपने अवश्य नोट किया होगा। जो ऊपर में सोलह सौ बयालीस रुपये देखा मात्र, बढ़िया माल पंद्रह सौ अस्सी रुपये से लगाकर सोलह सौ के बीच में बिक रहा है। एवरेज माल पंद्रह सौ तीस रुपये से लगाकर पंद्रह सौ पचास तक बिक रहा है। और जो गीला शीले माल है चौदह सौ से पंद्रह सौ, आवक लगभग दो हज़ार बोरी की रही, बाजार लगभग सौ से डेढ़ सौ रुपये नरम। तो दोस्तों तेज़ी तो देख, देखने को बहुत कम मिलेगी, सिर्फ मद्दी की गिरफ्त है। आज पूरा विश्व बाजार मद्दी की चपेट में आ चुका है। आज मूंगफली में भी बाजार एक लोट तो अट्ठावन सौ बिका, हमारे सामने बिका अट्ठावन सौ रुपये पूरे। बाकी बढ़िया माल पाँच हज़ार से चौपन सौ के बीच में बिक रहे हैं, जो कल बावन से पचपन तक बिक रहे थे। एवरेज माल बयालीस सौ से छियालीस सौ बिक रहे हैं, जो लगभग अड़तालीस उनपचास तक बिक रहे थे। चालू माल पैंतीस सौ से उनचालीस सौ, मिट्टी वाले माल पच्चीस सौ से तीन हज़ार, ज़्यादा मिट्टी वाले चार हज़ार बोरी बाजार एवरेज मालों में दो सौ रुपये नरम कह सकते हैं। कुछ एवरेज मालों में लेवाली कमज़ोर जरूर कह सकते हैं। अश्वगंधा में ऐसी कोई विशेष तो बात है नहीं, पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये तक बिका ऊपर में। बढ़िया माल चौबीस हज़ार से छब्बीस हज़ार के बाजार है, लगभग चौबीस पच्चीस साढ़े पच्चीस हज़ार बिकते हैं एकदम स्पेशल माल। मीडियम माल उन्नीस पाँच सौ से तेईस हज़ार, एवरेज माल चौदह हज़ार से अठारह पाँच सौ, चालू माल नौ हज़ार से बारह हज़ार पाँच सौ, लगभग तीन सौ बोरी के आसपास आवक रही। बाजार लगभग समानता के साथ रहा, ऐसी कोई विशेष तेजी मद्दी देखने को नहीं मिली। पोस्ता के बाजार में बढ़िया मालों की आवक नहीं, ऊपर में अट्ठासी हज़ार बिका। टीनोपाल की रंगत मान लो आज एक पचानवे हज़ार से एक लाख, सेमी टीनोपाल की रंगत मान लो नब्बे हज़ार से पचानवे हज़ार, बढ़िया माल की तंगत गुलाब और बेस्ट गुलाब बयासी हज़ार से सत्यासी हज़ार, एवरेज माल अड़सठ हज़ार से सतहत्तर हज़ार। नीचे में जैसा माल वैसा दाम, मात्र पंद्रह बोरी आवक। बाजार में लगभग दो से ढाई हज़ार रुपये की तेज़ी है। ऊपर का फिगर नहीं है तो कोई बात नहीं, मगर बाजार में तेज़ी है, जो तेज़ी है वो दिखा रहे हैं। वास्तविक रिपोर्ट, एक्चुअल रिपोर्ट। अजमो में बात करें दोस्तों, अजमो देशी बहत्तर सौ से पिचहत्तर सौ रुपया और पोरी वाला अजमा अजवाइन की बात करें तो सात हज़ार से सात हज़ार पाँच सौ रुपया। मीडियम बेस्ट माल छः हज़ार पाँच सौ से सात हज़ार रुपया, एवरेज माल पचपन सौ से बासठ सौ रुपया, आवक लगभग सौ बोरी और बाजार लगभग दो सौ रुपये नरम। लेवाली सभी जगह दम नहीं है, कमजोरी है। और बात करते हैं चने की, तो चने में नए चने में तो बाजार लगभग समान ही रहा, कोई विशेष मद्दा नहीं, पुराने में जरूर मद्दा। विशाल चना छत्तीस सौ पचास पुराना और कांटा चना छत्तीस सौ पच्चीस बिका। नया माल तीन हज़ार से छत्तीस सौ पचास तक बिका। नए की आवक रही तीन हज़ार तीन सौ बोरी की। नए में बाजार समान, कोई तेजी मद्दी नहीं। पुराने में बाजार पचास पिचहत्तर नरम। पुराना विशाल चना छत्तीस सौ से छत्तीस पचास, कांटा चना छत्तीस सौ से छत्तीस सौ पच्चीस, एवरेज माल चाहे विशाल का हो कांटे का पैंतीस सौ से छत्तीस सौ, डंकी शंकी बत्तीस से चौंतीस सौ, पचास से पिचहत्तर पुराने मालों में बाजार मद्दा, डेढ़ सौ बोरी की आवक देखने को मिली है।
बात करते हैं रायड़ा सब तिलहन मद्दी में सैंतीस सौ रुपये ऊपर में बिका है, छत्तीस सौ पिचहत्तर से सैंतीस सौ किराना टॉप क्वालिटी माल, सेकंड माल छत्तीस सौ से छत्तीस सौ पचास रुपये का और एवरेज माल पैंतीस सौ पचास से छत्तीस सौ रुपये का। तीन तीन सौ बोरी की आवक रही, बाजार लगभग सौ रुपये नरम रहा और बाजार लगभग सौ रुपये नरम रहा, लेवाली कमज़ोर देखने को मिली है। तो तीन सौ बोरी की कुल आवक थी, ज़्यादा आवक नहीं थी, तीन सौ बोरी में भी बाजार डाउन ही देखने को मिला। कांदे में जरूर कुछ सुधार देखने को मिला, दो हज़ार अस्सी रुपये एक स्पेशल लाट बिका। बाकी मोटे माल के बाजार सत्रह सौ से दो हज़ार रुपये के पक्के मान लिए एक नंबर के, जो आवक कम थी। एवरेज मोटे माल चौदह सौ से सत्रह सौ, गोल्टा माल नौ सौ से तेरह सौ, छोटे माल जिसमें गोल्टी में मिक्स है तीन सौ से आठ सौ। आवक रही लगभग एक हज़ार कुत्तों की और बाजार में देखने को मिली सौ रुपये की बढ़िया मालों में तेजी। सिर्फ बढ़िया एक नंबर वाले क्वालिटी वालों में दाम आज कल के मुकाबले सौ रुपये तेज रहा। तो कल भी कुछ तेज़ था, आज भी कुछ तेज़ है, लेवाली अच्छी है। उड़द में भारी मद्दी की चपेट में ऊपर में चार हज़ार नौ सौ एक रुपये बिका, बढ़िया माल बावन सौ से पचपन सौ रुपये के बीच बाजार है और मीडियम क्वालिटी बयालीस सौ से छियालीस सौ रुपये के बाजार है। एवरेज माल तीन हज़ार से अड़तीस सौ रुपये तक के बाजार हैं। हल्का माल पंद्रह सौ से तेईस सौ रुपये तक के बाजार है। नीचे में जैसा माल वैसा दाम है। दागी का आवक लगभग सौ बोरी की रही, बाजार लगभग तीन सौ रुपये नरम रहा, लेवाली बिल्कुल सुस्त, बिल्कुल कमज़ोर। तो विश्वव्यापी मद्दी सभी चीज़ों में देखने को मिल रही है। तो आ, आज तो आज की मद्दी का असर तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्रूड ऑयल में जो सऊदी अरब द्वारा कल कदम उठाए गए उसकी वजह से बाजारों में मद्दी का माहौल आज देखने को मिल रहा है। तिलहन में बात करें तो फिर तारा मीरा भी आज मद्दा है और ऊपर में इकतीस सौ अट्ठासी बिका, थ्री वन डबल एट, बढ़िया माल इकतीस सौ से इकतीस सौ पचास बिका, नीचे में तीन हज़ार पिचहत्तर एक ढेर बिका, तीन हज़ार पिचहत्तर से इकतीस सौ पचास बोरी की आवक, बाजार सौ नरम। तो दोस्तों बड़ी मेहनत से वीडियो बनाए, पसंद आए तो लाइक अवश्य करें और ना आए तो डिसलाइक अवश्य करें, जिससे हमें सुधार कर सके। जय हिंद, जय भारत, जय हिंद, जय भारत।